हुआ जब मैं लगभग सात वर्ष का था। मैं अपनी माँ के शयनकक्ष में था, उनकी चीजों की ताक झांक कर रहा था। मैंने उसकी वैनिटी के शीशे में देखा और कोने में मेरी ओर मुंह करके खड़ी एक युवा लड़की थी। उसने एक सफेद पोशाक पहनी थी जो फटी हुई थी। जिस चीज ने मुझे सचमुच डरा दिया था, जिससे मैं कभी छुटकारा नहीं पा सका, वह थी उसकी आंखें, या मुझे कहना चाहिए कि उसकी कमी। इस इकाई में आंखों के लिए विशाल खुले हुए ब्लैक होल थे। यह दो ब्लैक होल में देखने जैसा था। यह एक ज्वलंत विवरण है जिसे मैं कभी नहीं भूलूंगा। वहां बिल्कुल भी गोलाकार थे। इसके बाद मैं लगभग नौ साल का था जब मेरा परिवार गर्मी की छुट्टियों के दौरान दो महीने के लिए साराजेवो, बोस्निया, गृह देश गया था। वहां हमारी पहली रात हमारे पड़ोसी हमारे स्वागत के लिए घर के बाहर इकट्ठा हुए थे। मैं अपनी बड़ी बहन और पड़ोस के कुछ किशोरों के साथ खड़ा था। मैंने उन्हें यह बात करते हुए सुना कि हमारा घर भूतिया है। मैं भीड़ से दूर घर के सामने की ओर चला गया। मैंने खिड़की की ओर देखा जो सीधे लिविंग रूम और रसोई की ओर देखती थी। हमारी रसोई में छोटे काले बालों वाला एक छोटा सा भूतिया लड़का खड़ा था जो हमारी रसोई की दराजें खोल और बंद कर रहा था। मैं चकित होकर देखता रहा, जैसे उसने एक चम्मच उठाया और उसका बारीकी से निरीक्षण किया। इसने चम्मच को हवा में घुमाया, घुमाया और जांचा, जैसे कि उसे आभास हो गया कि मैं देख रहा हूँ। उसने अपना सिर खिड़की की ओर किया और मुझे घूरने लगा। यह नहीं हिला। भूत लड़की की तरह इसमें आंखों के लिए खुले काले छेद थे और हम बस कुछ सेकंड के लिए। मुझे याद है कि उसके बाद उस घर में रात को सोने में मुझे बहुत डर लगता था। मैंने इसके बारे में सभी को बताया और मेरी दादी ने मुझे एक मुस्लिम प्रार्थना सिखाई जिसे मैं आज भी उपयोग करता हूं जब भी मुझे लगता है कि मेरे आसपास कुछ है। अंततः मैंने तीसरी इकाई तब देखी जब मैं लगभग बारह वर्ष का था। मैं और मेरा परिवार अपनी मौसी से मिलने के लिए फ्लोरिडा के जैक्सनविले गए। मैं बाथरूम में गया, अपने हाथ धोए और जब मैंने दर्पण में देखा तो मुझे बाथरूम के कोने में एक छोटा सा भूत लड़का दिखाई दिया। जब मैंने इसे देखा तो दिन का समय था। ऐसा प्रतीत नहीं होता था कि इसमें कोई भावना है और यह केवल खालीपन और निराशा के अलावा अभिव्यक्तिहीन था। अन्य मुठभेड़ों की तरह इसकी आंखों में विशाल अंतराल वाले ब्लैक होल थे। यह उस दूसरे भूत लड़के जैसा नहीं लग रहा था जिसे मैंने बोसू और मुझे भूत लड़के के साथ एक अतिरिक्त अनुभव मिला है और भूत लड़की के साथ अनगिनत अन्य अनुभव हुए हैं। जब मैं किशोर था तब मैंने उसके बारे में सपना देखा था। सपने में मैं फिर से बच्चा था और हम खेल रहे थे, अच्छा समय बिता रहे थे। उसने मुझसे कहा, मैं उतनी बुरी नहीं हूँ जितनी दिखती हूँ, मुझे बस इतना ही याद है।
हाल के वर्षों में भूत लड़की ने मेरी कलाई पर एक विद्युतीय झटके के साथ मुझे जगाया। मुझे अपने बिस्तर से कुछ फिसलता हुआ महसूस हुआ और कसम से मैंने उसकी रूपरेखा को मुझ पर हंसते हुए देखा। मैं इसे साझा कर रहा हूं क्योंकि मैं सोच रहा हूं कि क्या कोई पहचान सकता है कि ये संस्थाएं क्या हैं और वे मेरे साथ क्या करना चाहते हैं। साथ ही काली आंख।